दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि क्यों आपका Stock Portfolio डबल नहीं हो पा रहा है। करोड़ रुपए बनने की बात तो दूर की बात है, जो भी आपका portfolio है, 5 लाख का है, 10 लाख का है, 1 लाख का है, क्यों नहीं पहले वो डबल हो पा रहा है? किस ग्रोथ रेट से आप चलें कि एक लंबी अवधि में आप करोड़ रुपए तो एटलीस्ट बना सकते हैं। करोड़ रुपए एक ऐसी पूंजी है, एक बेसिक अमाउंट है। अगर उतनी अमाउंट किसी भी इंसान के पास, किसी भी निवेशक के पास आ जाती है, भारत जैसे देश में मुझे लगता है कि वो ऐसी कई जगह हैं जहां वो पैसे रख सकता है, निवेश कर सकता है, ताकि जो उसका फ्यूचर है, भविष्य उसका जो है सुखपूर्वक व्यतीत हो सकता है। मतलब एक ऐसी पूंजी हो जाती है जिससे आप जो चाहें कर सकते हैं। तो उसी पर चर्चा करेंगे कि आपका portfolio अभी तक डबल क्यों नहीं हो पाया है, कारण और उपाय, तो कैसे सबसे पहले आप करोड़पति बनेंगे। हम यहाँ पे कुछ स्टॉक्स का एग्जाम्पल भी लेंगे, करीब 6 स्टॉक्स हमने चुने हैं कि किस प्रकार के स्टॉक्स हमारे पास होने चाहिए और किस ग्रोथ रेट से हमारा पैसा ग्रो होना चाहिए ताकि हमें कुछ वर्षों के बाद एक बड़ी धनराशि मिल सके। यहाँ पे आप देख रहे होंगे, जैसा कि चित्र में आप देख रहे होंगे कि मान लीजिए 5 लाख का आपका ये portfolio है और ये सीधी लाइन में आपका 5 लाख रुपया है। कुछ स्टॉक्स ने अच्छा परफॉर्म किया हुआ है, ग्रीन के निशान पे हैं, काफ़ी अच्छे रिटर्न बना के दिए हैं। वहीं पे कुछ स्टॉक्स ने जो है यहाँ पे तगड़ी गिरावट है कि वो आपको लॉस बना रहे हैं। मान लीजिए कि अगर आप 5 लाख रुपए में 8 स्टॉक्स लेके रखें, 8 स्टॉक्स में से जो ग्रीन के निशान पे उन्होंने परफॉर्म किया हुआ है, ऊपर रिटर्न बना के दे रहे हैं, और नीचे वाले 3 स्टॉक्स जो है भयंकर लॉस दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो एंड रिजल्ट आएगा वो यहाँ पे बराबर ही हो जाएगा, है ना। जितना भी गेन मिला, जितना लॉस हो गया तो बराबर ही हुआ। तो ये जो 5 लाख की पूंजी है ये 5 साल बाद भी ऐसी की ऐसी खड़ी रहेगी। इसलिए कहते हैं कि स्टॉक्स का सिलेक्शन आपको बहुत ध्यान से आपको करना होगा। यहाँ पे स्पीड लिमिट हमने यहाँ पे लिख रखी है। स्पीड लिमिट क्या है, ये 30 जो रखा है। देखिए कई सारे ऐसे सड़कें होते हैं, राजमार्ग होते हैं, हाईवेज होते हैं। मान लीजिए आपका लक्ष्य है कि ये 12 साल है और 12 साल में आपको यहाँ से कन्याकुमारी से लेके कश्मीर तक आपको ट्रेवल करना है। अब इस यात्रा में बहुत सारे लोग अपनी गाड़ी को स्पीड में भगाते हैं, कोई 100 की स्पीड में चलना चाहता है, कोई 120 की स्पीड में चलना चाहता है, तो एक्सीडेंट के उतने ही चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि आपको यहाँ आगे नहीं पता है कि खाई है कि कोई सड़क कटी हुई है, कोई वृक्ष गिरा हुआ है, कि तूफान आने वाला है। और यदि आप बहुत तेज़ से आप जाते हैं तो जब तक आप ब्रेक मारेंगे उस गड्ढे में आप गिर जाएंगे, बहुत चोट लग जाएगी। इसलिए एक स्पीड मेंटेन कीजिए, जो है हमने 30 की स्पीड आपको यहाँ पे बताई कि 30% CAGR के हिसाब से अगर आप चलते हैं तो ये 12 वर्षों का जो लंबा सफ़र है आपका, ये आपको बनाएगा करोड़पति।
तो आप बाकायदे समझ गए कि किस स्पीड से आपको चलना है। आप ये ना चाहें कि एक साल में आपका पैसा एक करोड़ हो जाए, पाँच लाख रुपए, दस लाख रुपए, कोई ऐसा मल्टी बैगर हमें मिल जाए। ये मात्र एक लालच है। बहुत लोग किस्मत के धनी होते हैं जो इतनी बड़ी धनराशि किसी ऐसे मल्टी बैगर स्टॉक में लगाते हैं और उनका पैसा मल्टीपल हो जाता है। फिर भी मुझे लगता है कि उनका पैसा अगर दोगुना भी हो जाता है, किसी एक स्टॉक में अगर वो पूरा पैसा लगाते हैं, दोगुना भी हो जाता है, तो भी उनके फेफड़े फूल जाते हैं और वो बेच के निकल जाते हैं। और जैसे ही वो बेच के निकल जाते हैं वो कई गुना हो जाता है। तो इतना सहनशीलता, इतना पेशेंस, इतना स्टॉक का सिलेक्शन संभवतः एक आम निवेशक नहीं कर पाता है, है ना, जिनके पास एक लिमिटेड पूंजी होती है, पाँच लाख, दस लाख। तो आइए अब हम चर्चा करते हैं उन स्टॉक्स पे, फिर हम बताएंगे किस प्रकार से कैलकुलेशन करके आप धनराशि बना सकते हैं। जो स्टॉक का सिलेक्शन है हमने यहाँ पे किया हुआ है, सेक्टर वाइज अलग-अलग है। finance की ज़्यादा कंपनियां रखी हैं क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में ये सेक्टर काफ़ी फलेगा फूलेगा। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस, एक इंश्योरेंस की कंपनी का चुनाव किया है। और ये स्टॉक में मुझे ऐसा लगता है कि आज, यानी कि आज फर्स्ट अप्रैल है और अगले साल के अप्रैल में हमें कम से कम ये स्टॉक तीस परसेंट का रिटर्न दे दे, क्योंकि ऑलरेडी अगर देखा जाए तो अपने हाई से काफ़ी करेक्ट हो चुका है। सात सौ चौबीस का साल का हाई था, चार सौ तीस का पिछले वर्ष था और अभी जो है अपने लो के पास है करीब पाँच सौ। एक वर्ष में जो रिटर्न रहे हैं वो पूरे तरीके से ख़त्म हो गए हैं, तेरह दशमलव तीन तीन परसेंट के आसपास दिखाई दे रहे हैं। छः महीने में देखिए यहाँ पे करीब जिन्होंने निवेश किया होगा उनको चौबीस पच्चीस परसेंट के यहाँ पे नुकसान हो रहा है। अब चूंकि इंश्योरेंस कंपनियाँ थोड़ा वैल्यूएशन हाई रहेगा, पी रेशियो यहाँ पे वन थर्टीन का है, हालांकि पीवी रेशियो यहाँ पे एट का है, दस की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है और ये लार्ज कैप की कंपनी है, इकहत्तर हज़ार करोड़ के आसपास इसकी market कैप है, दो हज़ार सोलह की लिस्टेड कंपनी है। तो इंश्योरेंस कंपनी ये मुझे बेहतरीन लगी। दूसरा जो स्टॉक है मुथूट finance है। अब आप भगा के स्टॉक मत देख लीजिएगा, इसके पीछे हम लॉजिक भी देंगे। मुथूट finance अगर आप देखते हैं तेरह सौ अड़तालीस का स्टॉक प्राइस है, हाई सत्रह सौ इक्कीस का, लो था ग्यारह सौ इक्कीस का और अभी लो के करीब है तेरह सौ अड़तालीस का। तो ये भी एक लार्ज कैप की कंपनी है। अगर आप देखते हैं बढ़िया स्ट्रॉन्ग Fundamental वाली कंपनी है। छः महीने पहले जो निवेश किया था, जैसे कि हमने बताया कि काफ़ी गिरावट हुई इन दिनों, दो तीन महीने में कि सारे रिटर्न खत्म हो चुके हैं। एक वर्ष में जिन्होंने निवेश किया पहले उनको ग्यारह दशमलव सात आठ परसेंट के रिटर्न बाकी मिले हुए हैं। यहाँ एक वर्ष में रिटर्न हालांकि दिखाई दे रहे हैं बारह परसेंट के। ये रिटर्न क्या होते हैं, बढ़ते घटते रहते हैं। मान लीजिए कल तेज़ी हो जाए, मान लीजिए अपने साल के हाई पे पहुंच जाए तो यहाँ पे करीब करीब पच्चीस तीस परसेंट से ज़्यादा के दिखाई देने लगेंगे। निर्भर करता है कि कितना इसमें जो है फ्लक्चुएशन होता है। अगर देखें वैल्यूएशन वाइज तो काफ़ी अट्रैक्टिव है। यहाँ पे तेरह की पी पे है, प्राइस टू बुक है तीन का, डिलीवरी भी अच्छी खासी है, दस की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है, गोल्ड लोन देने वाली बढ़िया कंपनी है। तीसरा जो स्टॉक हमने चुना है एक हाउसिंग finance की, प्लस कई एच डी एफ सी ग्रुप की उसकी मालिकाना हक भी है इनके पास, H D F C limited.
जो कि 2420 की प्राइस पर ट्रेड हो रहा है। ये ऐसी कंपनियां हम चुन के लेके आए हैं कि इनमें बहुत खतरा नहीं है। ये लार्ज कैप कंपनियां हैं, बड़ी दिग्गज कंपनियां हैं। आप देखेंगे एक साल में इतनी गिरावट हो चुकी है, हाई से लो का देखिए आप 3000 का हाई बनाते हुए करीब 2420 पे यहाँ पे जो है ट्रेड हो रहा है आज की डेट में। और एक साल में तीन परसेंट का नुकसान, छः महीने में बारह परसेंट का नुकसान। तो हम ये भी बात करेंगे कि नुकसान हो रहा तो फ़ायदा किस तरीके से हो सकता है। अब देखिए वैल्यूएशन वाइज ये भी इतनी बड़ी कंपनी है फिर भी सस्ती है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो ट्वेंटी का है, प्राइस टू बुक है टू पॉइंट सिक्स एट का, डिलीवरी शानदार है, दो की फेस वैल्यू साढ़े चार लाख करोड़ के आसपास इसकी market कैप है। Bajaj Finance मुझे लगता है सभी का चहेता है। कभी कभी मुझे ऐसे कमेंट्स प्राप्त होते हैं कि कोई छोटी कंपनी में किसी ने निवेश किया होगा तो वहाँ उसको नुकसान हो गया या उसको वो भाव नहीं मिल पाया। Bajaj Finance भी गिरा, अभी हाल में छः हज़ार के आसपास था, तो उन्होंने लिखा कि काश मैंने Bajaj Finance पे ही निवेश किया होता। तो यही होता है कि आपका लालच और किस प्रकार से आप उस समय लालच को कंट्रोल करते हुए सद्बुद्धि का, बुद्धिमत्ता का परिचय आप दे के जो है निवेश करते हैं। कहाँ सात हज़ार तीन सौ सत्तावन के प्राइस पे देखिए ट्रेड हो रहा है, अभी फ़िलहाल छः हज़ार के आसपास कुछ ही दिन पहले था, अब देखिए भाग गया। आठ हज़ार पचास का हाई और अभी भी हाई से अभी काफ़ी नीचे है, तिहत्तर के पी पे है, प्राइस टू बुक है इलेवन का, फेस वैल्यू दो की है, ये भी साढ़े चार लाख करोड़ के आसपास इसकी market कैप है। बिजनेस मॉडल बहुत ही सटीक है। बैंक है, यहाँ पे हमने उल्लेख किया है H D F C bank पंद्रह सौ का। अगर देखिए अपने हाई और लो के मध्य में ट्रेड कर रहा है, सत्रह सौ पच्चीस का हाई बनाते हुए पंद्रह सौ के आसपास है। और अभी रिटर्न यहाँ पे एक साल में बिल्कुल भी नहीं है, छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको भी छः परसेंट का नुकसान हो रहा है। वैल्यूएशन वाइज अगर देखते हैं बाईस के पी पे है, प्राइस टू बुक है थ्री पॉइंट फाइव टू का, आठ लाख करोड़ के आसपास इसकी market कैप है, एक की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है, फिफ्टी फाइव परसेंट के आसपास डिलीवरी है। और अंतिम स्टॉक हमने यहाँ पे एक छोटी कंपनी का चुनाव किया है, आईटी की, हैप्पीएस्ट माइंड्स टेक्नोलॉजी। ये भी अपने हाई से अगर देखते हैं, साल का हाई पंद्रह सौ अस्सी से अभी फ़िलहाल एक हज़ार अठहत्तर के प्राइस पर ट्रेड हो रहा है, जबकि एक साल पहले था पाँच सौ तैंतालीस का। दो की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है, सत्रह सितंबर दो हज़ार बीस को लिस्ट हुआ और इक्यानवे के पी पे ट्रेड हो रहा है। थोड़ा आईटी कंपनियों का ज़्यादा वैल्यूएशन है, इसलिए देखा जाए तो अभी छोटी कंपनियों खासकर तो ये हाई वैल्यू मिल रही है, प्राइस टू बुक है ट्वेंटी सेवन पे, डिलीवरी भी अच्छी है, एक साल में रिटर्न भी हंड्रेड परसेंट के आसपास है। छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको हालांकि यहाँ पे बाईस परसेंट के आसपास का नुकसान हो रहा है। तो ये छः स्टॉक्स पे चर्चा करने का यही मकसद था कि फंडामेंटली प्लस इसमें मोस्टली जो है आप देखेंगे नाइन्टी परसेंट कंपनियाँ वो सब लार्ज कैप कंपनियाँ हैं, ठीक है, और अपने हाई से, अपने साल के हाई से काफ़ी गिर चुकी हैं। तो यहाँ पे ये मैं कहना चाहूँगा कि जब गिरती हैं तब हमें ध्यान देना चाहिए या जब वो अपने हाई पे होती हैं तब ध्यान देना चाहिए। मेरे अपने विचार से, मेरे अपने अनुभव से मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि चाहे जिन्होंने दस साल पहले निवेश किया होगा उनको इन कंपनियों का जो आज भाव है वो नहीं मिलेगा। जिन्होंने दो हज़ार पंद्रह में निवेश किया होगा उस समय जो भाव था आज नहीं है। जिन्होंने क्रैश के टाइम पे देखा कि ये कंपनियों का क्या प्राइस था, दो साल बाद देखेंगे तो आज उस भाव पे नहीं है। आज जो आप भाव देख रहे हैं वो अगले साल नहीं रहेगा। ये तो एक शॉर्ट टर्म करेक्शन था, दो तीन महीने में काफ़ी ज़्यादा हाई से अपने गिर चुकी हैं, क्योंकि बाज़ार बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन वाइज भी देखा जाए तो बहुत हाई था। एफ I eyes भी निकल गए, फिर से नए आएंगे, तो ये सब चलता रहता है। तमाम प्रकार के यूक्रेन रशिया के विवाद, ये सब चलता रहेगा। ध्यान देने वाली बात है कि ऐसे फंडामेंटली स्ट्रांग कंपनियों को अगर हम चुनते हुए, हम इस चाहत को त्यागते हुए कि हमें एक साल में डबल ना हो, हमारा ट्रिपल ना हो, हमें मात्र तीस परसेंट हमारा टोटल जो portfolio है, हम ऐसे स्टॉक्स चुने कि कोई पचास परसेंट का रिटर्न दे दे, कोई तीस परसेंट का रिटर्न दे दे, कोई सत्तर परसेंट का रिटर्न दे दे। इस रेशियो से अगर चलें तो ओवरऑल टोटल portfolio का जो है तीस परसेंट हमें रिटर्न मिलता रहे। हम कितने दिन में हम करोड़पति बन सकते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे रिटर्न कैलकुलेटर पे हैं हम, यहाँ पे पाँच लाख मान लीजिए आपके टोटल portfolio की वैल्यू है आज, और तीस परसेंट सालाना जो है आपको रिटर्न प्राप्त होगा, या अपने portfolio को आप उस हिसाब से ग्रो कर सकते हैं। बारह वर्षों में जो आपके पास पूंजी हो जाएगी वो एक करोड़ सोलह लाख उनचास हज़ार तैंतालीस रुपया, यानी कि आपको जो गेन मिलेगा एक करोड़ ग्यारह लाख उनचास हज़ार तैंतालीस और करीब पाँच लाख आपका। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पाँच लाख तक का portfolio आपने खड़ा तो कर लिया है, लेकिन कुछ कंपनियां आपने ऐसी चुन ली हैं जो ऊपर जा ही नहीं रही हैं, साल साल दो दो साल हो जाएंगे। तो जो अच्छी कंपनियां, एक डिसेंट कंपनियां धीरे धीरे ग्रो कर रही हैं, जो आपको रिटर्न बना के देती जा रही हैं कंसिस्टेंट, उनका भी जो है प्रॉफिट वो ख़राब कर देती हैं, मतलब उसको कहते हैं डिसबैलेंस कर देती हैं, है ना। तो आपको फिर से रीबैलेंस करना पड़ता है। हो सकता है कि आप लॉस भी बुक कर लेते हों, तो ओवरऑल जो portfolio उस पर भी फ़र्क पड़ता है। तो मेरे कहने का जो आशय आप समझ गए होंगे कि हमेशा अपने portfolio में कम शेयर्स रखें, अच्छी कंपनियों के रखें। अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते, छोटा मोटा रिस्क ले सकते हैं, जैसे कि I P S minds हो गया, एक छोटे market कैप की कंपनी है, लेकिन आपको पता है कि IT का भविष्य उज्जवल है। आज ये छोटी कंपनी है, कुछ वर्षों बाद बड़ी बनेगी। तो हो सकता है कि कुछ स्टॉक्स आपके उसमें से अंडर परफॉर्म कर रहे हों, तो कोई एक स्टॉक आपके पैसे को कई गुना कर देगा, तो उससे भी आपके portfolio की ज़्यादा ग्रोथ हो जाएगी। तो इस तरीके का रवैया अपनाइए, लेकिन ओवरऑल कहने का तात्पर्य है कि हमेशा अच्छी कंपनियों का ही चुनाव कीजिए, भले ही वो आपको साल में दस परसेंट दे, बीस परसेंट दे, तीस परसेंट दे। कहीं ना कहीं स्टॉक सिलेक्शन में हमने गलती की है, है ना। तो उस पर आपको रिसर्च करनी पड़ेगी, स्टडी करनी पड़ेगी, एक टाइट portfolio बनाना पड़ेगा, या फिर अपने portfolio को रीबैलेंस करना पड़ेगा। तो इस तरीके से दोस्तों अपने portfolio को आप ग्रो कीजिए, अच्छी कंपनियों का चुनाव कीजिए, अलग-अलग सेक्टर की कंपनियों का चुनाव कीजिए, ग्रोथ ओरिएंटेड कंपनियां रखिए, लार्ज कैप की कंपनियां रखिए। अगर बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते हैं, फिर भी आपके विचारों का, सुझावों का हमेशा की तरह स्वागत रहेगा। कमेंट बॉक्स में रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।